नमस्ते मित्रों, मेरा नाम कुणाल चंद्राकर। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ गोवर्धन पूजा कैसे स्टार्ट हुआ। तो सर्वप्रथम जानेंगे कि गोवर्धन पूजा श्री कृष्ण भगवान ने गोवर्धन पर्वत की पूजा करवाए थे ग्वाल बालों से एवं गाय माता की पूजा की थी। तो जिसके चलते इंद्र देवता अहंकार के वश एवं भगवान से दुश्मनी मोल लिए और उन्होंने बहुत पानी गिराया, बहुत पानी गिराया, जिसके कारण पूरे गांव में पानी पानी हो गया। तो वो लोग भागते हुए भगवान श्रीकृष्ण के पास गए और उन्होंने पर्वत को एक उंगली में उठाकर सात दिन तक रखा, वही गोवर्धन पर्वत को उठा के, और उसके नीचे सभी लोग ग्वाल बाल बच्चे सब आ गए, जिससे उनकी रक्षा हुई। तो यह सब के कारण भगवान ने उनको रक्षा किया, तब से गोवर्धन पूजा चलते आ रही है। तो ये द्वापर युग से यह प्रथा चलते आ रही है और अब अभी भी मनाया जाता है धूमधाम से। और आज नूतन वर्ष भी माना जाता है। आज के दिन आपको अच्छे अच्छी चीज़ों का दर्शन करना चाहिए, जैसे कि गाय है, भगवान के चित्र हैं, गुरु के चित्र हैं, मतलब गुरु का दर्शन, मतलब अच्छे अच्छे चीज़ आपको दर्शन करना है। सोना चांदी, मतलब जो भी अच्छे चीज़ शुभ जो माना जाता है उनका दर्शन करना है। तो जो जो मंत्र है वो मैं इसमें स्क्रीनशॉट मार के इसमें रखा हूँ, वो चीज़ आपको दे दूँगा। और इस दिन छप्पन भोग भी लगाया जाता है, छप्पन से लेके एक सौ आठ भोग भगवान श्रीकृष्ण को। और सुबह उठकर आपको तेल मालिश करके नहाना होता है। फिर उसके बाद आपको एक गोबर का पर्वत टाइप छोटा सा बना के उसमें लकड़ी उकड़ी जो है लगा के, मतलब पेड़ पौधा टाइप उसको तैयार करके पूजा पाठ किया जाता है। हल्दी कुमकुम ये सब चीज़ें डाल के, जैसे अपन चंदन लगाते हैं, ये कुमकुम लगा, ये सब लगा के उसमें पूजा किया जाता है। तो यही है गोवर्धन पूजा, जिसको नूतन वर्ष भी कहते हैं। और अन्नकूट, अन्नकूट भगवान पे चढ़ाया जाता है। अन्नकूट मतलब होता है चावल से बनी हुई चीज़ें और मिष्ठान, ये सब भगवान को भोग लगाए जाते हैं छप्पन प्रकार के। तो बोलो गोवर्धन धारी की जय, बोलो कृष्ण कन्हैया लाल की जय।